खबर सक्मा से चिंगर ब्लॉक के ग्राम सगुनगाट में प्रदीश के अधियुक मंत्री कवासी लक्मा ने बारू नदी पर पुल निर्मान के लिए शिल्यानास किया बारू नदी पर बनाये जाने वाले 178 मीटर पुल से सगुनगाट और गुपनपाल के मध्य की अतिरिक्त दूरी कम हो जाएगी मंत्री लक्मा ने बारू नदी पर पुल निर्मान और पहँच मार्ग निर्मान कारे के लिए भूमी पूजन किया इसवरां चिला पंचायत अध्यक्ष हरीश कवासी छिंगर जन पंचायत अध्यक्ष देवली बाई नाक सुपमा नगरपाली का अध्यक्ष अगनात साहू जन पत सदस्ते गण जन प्रतिनीदी गण एम बड़ी संख्या में ग्रामिनम उपसीत रहे 990.36 लाग की लागत से निर्माण होने वाले इस पुल से सगुन घाट लैदा पुसपाल रिड़ी पाल बदन पाल कुमा कॉलेंग चितला नार की किरपा और तुमक पाल सहित 9 ग्राम के लगभग 10,000 ग्रामिनों को आवागमन में सुविधा होगी ग्रामिन विकास में आवागमन सुविधाओं के सुद्रिडी करण को शासन के प्रार्थमिक्ता में से एक बताते हुई उन्होंने कहा कि किसान शासन किसानों के हित के रे समर्पित होकर कारे कर रहे हैं